महराश्ट्र मामले में सुप्रीम कोर्ट ने क्या फैसला सुनाया सुप्रीम कोर्ट में हार जाते एकनाथ शिंदे पर उद्धव के उतावले पन ने कैसे बदला पूरा सीन फैसले में CGI चंदरशूर ने क्या बड़ी बाते कहीं सुप्रीम कोर्ट में Chief Justice of India डिवाई चंदरशूर ने शिव सिना उद्धव ठाकरे गुट और शिव सिना एकनाथ शिंदे गुट मामले में ऐसा फैसला सुनाया जिससे दोनों पक्षों की धड़कने बढ़ गई लेकिन बढ़ी हुई धड़कनों के साथ जहां उद्धव ठाकरे को अपने एक उतावले पन में लिये गए फैसले से मायूसी और पश्थावा हुआ तो वही एकनाथ शिंदे ने अपनी किस्मत का साथ मिलने से ठंडी राहत की सास भरी ये फैसला सुनाते हुए सुप्रीम कोर्ट की पांच जजोंग वाली बैंच ने कहा कि अगर उद्धव ठाकरे ने अपने पद से स्थीफा नहीं दिया होता तो वे पुरानी स्थिती को फिर से बहाल कर सकते थे हालकि इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट की बैंच ने उद्धव ठाकरे गुट के मुख्य आरोपों पर भी मुखर लगा दी जिसमें कोर्ट ने माना कि महराष्ट के राज़िपाल भगत सिंग को श्यारी का फैसला गरत था साथी कोर्ट ने महराष्ट विधान सभाज स्पीकर राहुल नारवेकर के फैसले को भी गलत माना इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ने एकनात शिंदेगुट के नेता भरत गोगावले की ओर से विपकी नियोकती को भी गलत माना इन तीनों ही आरोपों को सही मानते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि राज्यपाल रहते हुए भगत सिंग कोश्यारी ने जो फैसला लिया वो पूरी तरह से असमविधानिक और गलत था हाला कि ऐसा होते हुए भी उद्धव ठाकरे को किसी तरह की कोई राहत नहीं मिल सकी क्योंकि उस दौरान उन्होंने हट बड़ा हट में अपने पद से इस्तीफा दे दिया था अगर उन्होंने तब ऐसा नहीं किया होता और सुप्रीम कोट के फैसले का इंतजार करते तो महराज शकीर राजनीती में आज इस्तिती कुछ और ही होती उद्धफ ठाकरे को आज राहत मिल सकती थी लेकिन उद्धफ ठाकरे आज सुप्रीम कोट के ऐसे फैसले पर मुठी मसलते रहे गए जाहिर है उन्हें अपने उस फैसले पर अब मनाल भी हो रहा होगा लेकिन अब वे कर भी क्या सकते हैं सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा कि अब वर्तमान की स्थितियों को देखते हुए उद्धव ठाकरे को मुख्यमंत्री के तौर पर फिर से बहाल नहीं किया जा सकता क्योंकि उन्होंने सदन में बहुमत सावित होने से पहले ही स्तीफा दे दिया था इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने कहा कि पूर्व सीम उद्धव ठाकरे के स्तीफे के बाद महराश्ट्र विधान सभा में सबसे बड़ी पार्टी बीजेपी के दावा पेश करने पर एकनात शिंदे को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित करने का फैसला सही था इसके साथ सुप्रीम कोर्ट ने शिंदे गुठ के नेता भरत गोगावले को शिव सेना पार्टी का सचेतक न्यूक्त करने के विधान सभा अध्यक्ष के फैसले को गैर कानूनी बताया कोर्ट ने कहा कि इस तरह के मुद्दों पर अध्यन के जरुष है कि क्या विधान सभा अध्यक्ष को हटाने के प्रस्ताव से उनके अयोग्यता नूटिस जारी करने के अधिकार सेमित हो जाएंगे या नहीं सुप्रीम कोर्ट ने माना कि महराश्ट्र के राज्यपाल का फैसला भारत के समविधान के मुताविक नहीं था कौरतलब है कि उद्धव ठाकरे गुट की और से दायर की गई अरजी में एकनाथ शिंदे गुट के 16 विधायकों को अयोग्यत हराने की मांग की गई थी जिस पर एकनाथ शिंदे गुट को फिलहाल फौरी रहत मिल गई है आपको बता दें कि अब इस मामले की सुनवाई सुप्रीम कोर्ट की बड़ी बेंच करेगी इस खबर में फिलहाली तरह ही बाकी अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ